नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपके दोस्त पूजा, स्वागत करती हूं आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे। और मेरे तो हालत बस ठीक ठाक है, चल रही है दिन के गुजारा, बस यूँ ही चलता रहे, भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ। और देख सकते हैं अभी सुबह सुबह का टाइम हो रही है और यहाँ पे बरसात की वजह से यहाँ का जो मौसम है अभी भी मतलब धुंधा सा छाया हुआ है। और इसके साथ ही बालकनी में बहुत ज़्यादा पानी पानी हो रहा था, लेकिन बच्चे तो मानते नहीं है, छोटू तो मेरे साथ उठ गए हैं। तो आप देख सकते हैं वो यहाँ पर देख रहा है और नीचे उसको भी पानी नज़र आ रहा है, लेकिन वो अंदर नहीं जाएगा। तो मैं सोच रही हूँ सबसे पहले रात की बंजी मंजी हुई बर्तन है जो कि सूख चुकी है, लेकिन ओस की वजह से ना ओस वाला गिलापन है तो उसे उठा लिया। और उसके बाद में बाबू ने जो दूध पिया था चार बजे, उसका फीडिंग बोतल है उसे गर्म पानी से धो रही हूँ। इसके साथ ही मैं यहाँ पे खाना बनाने के लिए सारी तैयारी वैसे आधी हो चुकी है और आधी कर रही हूँ। खिचड़ी मैंने पहले बना लिया था और आज की खिचड़ी में मैंने किसी भी तरह का सब्जी वगैरह नहीं डाला है, क्योंकि मेरे पास सब्जी जो है शनिवार को मैं लाई नहीं थी। तो देखिए ये है हमारे सिंपल खिचड़ी जो कि दोनों भाइयों के लिए है। आज सुबह मैंने रोटी भी नहीं बनाई, इसलिए खिचड़ी बना लिया है। और इसी के साथ मैंने थोड़ा सा सरसों का साग जो फ्रिज में रखी हुई थी वो निकाल लिया है और मैं यहाँ पे आलू के सब्जी बना रही हूँ मेरे लिए, क्योंकि वो कहते हैं ना परिस्थिति के अकॉर्डिंग सब कुछ करना पड़ता है, तो वही हाल है मेरा। इस टाइम बहुत ही मतलब बुरा समय चल रहा है। तो इसमें मैं नमक हल्दी डाल के और फ्राई कर लूँगी। तो आलू की सब्ज़ी है ना, कच्चा खाने में थोड़ा मतलब आलू अगर वैसे बनाते हैं एक बार छौंक लगाकर तो उसका सब्ज़ी थोड़ा सा मतलब अजीब सा लगता है, तो इस वजह से मैं आज फ्राई करके बनाने वाली हूँ ताकि इसका जो टेस्ट है थोड़ा अलग आए, क्योंकि आलू मुझे वैसे भी पसंद नहीं है, लेकिन मजबूरी में क्या करें। और यहाँ पे मेरा कुकर ख़राब है तो इस वजह से चावल भी नहीं पका है। और देख सकते हैं, और यहाँ पे मैंने धनिया का जो डंठल है ना इसे निकाल कर रख दिया था, इसे भी मैंने नहीं फेंका, क्योंकि क्या करें इस टाइम मेरी हालत आप लोगों को पता है। तो धनिया के डंठलों को अच्छे से धो रही हूँ क्योंकि उसमें धूल मिट्टी है जो निकल जाएगी, और दो तीन बार धो रही हूँ। ये साथ में ही है ना बच्चों की खिचड़ी भी ठंडा होने के लिए रख दिया है ताकि ठंड होने पर जल्दी खिला दूँ। वैसे तो ठंड का मौसम है और ऊपर से सर्दी है यहाँ पे, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से जो है धनिया की डंठलों को धो लिया है। पहले एक बार है ना इनको मिक्सर जार में चला कर देखूँगी, अगर ये चटनी की तरह अच्छे से पीस जाएगी ना तो उसके बाद ही इसमें लहसुन वगैरह ऐड करूँगी और हरी मिर्च, नहीं तो है ना लहसुन और हरी मिर्च जो है वो बेस्ट जाएगा। तो इसलिए सबसे पहले मैं इन्हीं को धो रही हूँ और बाकी लहसुन वगैरह मैंने छोल के रख दिया है, लेकिन पहले नहीं डालूँगी। तो आप देख सकते हैं इसमें जो है सारे डंठल ही डंठल है, एक भी पत्ता नहीं है। और पत्ते जो है वो मैंने अलग से रख दिया है क्योंकि बच्चे जो है डंठल खाना बिल्कुल ही पसंद नहीं करते हैं और उनके गले में भी मतलब फंस सकती है, तो इसलिए मैं अपने लिए अलग से निकाल लिए हैं। और जो पत्तियां हैं वो बच्चों की सब्जी के लिए रख दिया है, जैसे सोनू के लंच बॉक्स हो गया या फिर पराठा वगैरह या चटनी, वो उनके लिए बनाऊंगी। बाकी मेरे लिए मैं डंठल यूज़ कर रही हूँ।
वैसे खुशबू तो धनिया की डंठल में भी होती है और देखते हैं आज ये चीज़ मैं ट्राई कर रही हूँ और अभी मैं आपको दिखाऊँगी प्रैक्टिकली कि हकीकत में डंठल पीसने के बाद में कैसा होता है। और अगर ये नई पीस, यानी कि नई पिसा का आएगा ना तो फिर इसे फेंकना ही पड़ेगा। तो इस वजह से आप देख सकते हैं ये काटने के बाद भी मतलब वैसा ही दिख रहा था, बहुत ही खड़े खड़े। और देखिए यहाँ पे मेरा मिक्सर जार जो है चूहा काट खाया है। वो कहता है ना जब इंसान की विपदा आती है तो चारों तरफ से विपदा आती है, तो मेरे साथ तो हमेशा यही रही है, एक टेंशन ख़त्म नहीं होती है और परेशानी दूसरा तैयार रहती है। तो अब तो ऐसा लगता है आदत सी हो गई है। और वैसे भी उसके पापा को गए हुए कई दिन हो चुका है, मेरा मन दिमाग बहुत ही ख़राब है। तो ज़्यादा एब्सेंट की वजह से है ना मेरा दिमाग भी काम नहीं करता, मैं खुद भी नहीं सोच पाती हूँ मुझे करना क्या है, मतलब कहाँ क्या सामान रख रही हूँ। खुद भी पूरी तरह से डिस्टर्ब हो चुकी हूँ मेंटली तौर पर। और देखिए मेरा काम का जो ढंग है वो भी बिगड़ चुके हैं और बच्चों की वजह से खाना पड़ता है, पीना पड़ता है, जीना पड़ता है, चाहे एक टाइम ही खाऊं लेकिन खाती ज़रूर हूँ क्योंकि मेरे पास खुद को ज़िंदा रखना है, इसीलिए मुझे खाना पड़ता है, नहीं तो मेरे बाद में मेरे बच्चों का कोई नहीं है इस दुनिया में। और हाथों हाथ जो है आलू को भी मैं पलट रही हूँ, यानी फ्राई कर रही हूँ, इससे है ना आलू भी पकती रहेगी। आलू वैसे पक चुकी है लेकिन ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे जो है दूसरा जो जार होता है ना मिक्सी का, उसमें से ढक्कन निकाल के ला रही हूँ क्योंकि ये वाला जार तो चूहे ने काट दिया है। और मेरे घर में इतना बड़े बड़े चूहे हैं ना, एक चूहा आधी किलो तीन पाव इतना वजन का होगा, तो आप सोच सकते हैं कितना बड़ा है। वो जो गेट वगैरह होते हैं ना वो भी काट देते हैं। और यहाँ पे मैंने मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डाल के फाइनली जो है धनिया को चला दिया है। तो आप देख सकते हैं धनिया का जो है ना डंठल बहुत ही अच्छे से पीस चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन, जो कि मैंने आपको पहले बताया मैं छील कर रखी थी। जब मुझे टाइम मिलता है तो मैं लहसुन वगैरह छील के रख देती हूँ। और अब मैं यहाँ पे हरी मिर्ची लेके आई हूँ, ये भी डाल रही हूँ। और तीखा मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही खाती हूँ, इसलिए मैं पाँच सात मिर्ची डाल दी है। तो आप देख सकते हैं ये जो हरा धनिया का डंठल है बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर तैयार हुई है। मुझे लगा था ये मतलब यूज़ नहीं कर पाऊँगी, लेकिन ऐसा नहीं था, बहुत ही बढ़िया चटनी बनी है। और यहाँ पे उसी मिक्सी के अंदर मैं एक टमाटर और दो प्याज और थोड़ा सा हरी मिर्च, मैं लाल मिर्च का जो पाउडर है वो थोड़ा तीखा कम है, इस वजह से मैं हरी मिर्च का इस्तेमाल करती हूँ मेरी सब्जी में, बहुत ही कम इस्तेमाल करती हूँ लाल मिर्च का। और उसी के साथ जो है प्याज भी काट के डाल दूँगी मिक्सर जार में। तो ये क्या है एक ही बर्तन में सारे सामग्री एक साथ पीस जाएगी, तो इसमें मुझे कोई ज़्यादा मेहनत नहीं होगी। लेकिन दिमाग डिस्टर्ब होने की वजह से ना कभी समझ में नहीं आता कैसे क्या करना है कैसे ना। आप देख पा रहे होंगे मेरे घर में सारे काम बिखरे पड़े हैं, सब कुछ बिखरे पड़े हैं, बस खाना इसलिए बना रही हूँ, खुद को ज़िंदा रखना है और बच्चों को पालना है, नहीं तो अगर मैं नहीं रही तो फिर इनके बाद में क्या होगा। और यहाँ पे छोटू मेरे साथ ही है। और ये आलू को फ्राई करने के बाद में तेल का कलर आप देख सकते हैं कैसा हो चुका है। तो इसी में मैंने जीरा डाल दिया और ये मसाला डाल दिया जो अभी पीस कर तैयार किया था।
आप अगर हरी मिर्ची से सब्ज़ी बनाएँगे ना तो इसका जो कलर होगा सब्ज़ी का वो थोड़ा सा मतलब ऐसे ही होगा हरा हरा होगा, वो कभी मतलब कलरफुल नहीं होगा। तो इसके साथ ही मैं यहाँ पे मसाला में हल्दी, नमक और धनिया पाउडर डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पका रही हूँ ताकि इसका जो कच्चापन है मसाला का बहुत निकल जाए। और देखिए ये सरसों ज़्यादा दिन रखने की वजह से ना पीला पीला हो चुका है, तो ये तो इस्तेमाल नहीं आने वाली है। और इसके साथ ही मैंने आलू डाल के फ्राई कर लिया था चार पाँच मिनट तक। फिर मैंने इसमें पानी डाल दिया क्योंकि मैं चावल खाने वाली हूँ। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया मेरा दिमाग आजकल काम नहीं करता, बहुत ज़्यादा एब्सेंट रहने लगी हूँ। तो इस वजह से देखिए मैंने उसमें पानी भी ज़्यादा डाल दिया सब्जी में। तो सब्जी बनने के बाद में फाइनली जो है मैं आ गई थी अंदर और अभी शाम हो रही है, शाम के पाँच सात बज रही है। तो मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ एक खीरा, एक एप्पल और एक जो है अमरूद। लेकिन बच्चे जो है एप्पल खाना पसंद नहीं कर रहा है। देखिए उसको मैं काट के दे रही हूँ लेकिन वो एप्पल खाना पसंद नहीं कर रहा है, उसने रख भी दिया है। उसको अमरूद खाना है लेकिन मैं उसे अमरूद नहीं दे सकती क्योंकि उसे ऑलरेडी जुकाम हो रही है और कल रात को उसे फीवर भी था बहुत ज़्यादा। लेकिन मैं उसे देने की बहुत कोशिश कर रही हूँ लेकिन वो नहीं ले रहा है, उसे अमरूद ही खाना है और फाइनली वो खाया भी नहीं। मैंने उसे बहुत ट्राई किया देने के लिए लेकिन वो नहीं लिया। कई बार बहलाने की कोशिश की, हाँ इसमें अमरूद डाल दिया, अदला बदली करके भी दिखा दिया, लेकिन उसने नहीं लिया और फाइनली जो है मुझे भी नहीं खाने दे रहा था, तो मुझे तो खाना ही पड़ेगा, तो ऐसे ही खा लिया। वो तो या तो वो खीरा मांग रहा था कि मुझे खीरा काट के दे दो या फिर मुझे अमरूद दे दो, लेकिन मैं उसे नहीं दे रहा थी। तो वो फाइनली वहाँ से जाने की तैयारी कर रहा था। तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं था क्योंकि इस मौसम में अगर अमरूद दूंगी जिसमें खासकर उसका जुकाम और बुखार हो रहे हो तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगा और उसका ठंड जो है और ज़्यादा लगने की वजह से उसे बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, तो उसने एप्पल खाया नहीं था। तो देखिए दोस्तों उसके बाद रात को मैंने इन दोनों भाइयों को पराने बिठा के गई थी रसोई में दलिया चराने। तो देखिए ये है मेरी किताब का हाल, दोनों भाइयों ने किताबों को फाड़ कर कच्चूमर बना दिया, पता नहीं लग रहा है कौन सा किताब की पन्नी है और कौन सा नहीं है। तो दोस्तों समझ लेती हूँ इन किताबों को और आज की वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। नमस्ते, गुड नाइट।